हेलो बच्चों, welcome back my YouTube channel. बच्चों, आज हम आपकी जो नौवीं कक्षा की हिंदी की पुस्तक है kshitij भाग एक, उसका ग्यारहवां अध्याय है सवैये, जो कि raskhan जी द्वारा रचित है। आज हम raskhan जी का जीवन परिचय जानेंगे, तो आइए शुरू करते हैं raskhan जी का जीवन परिचय। raskhan का जन्म सन 1548 में माना जाता है। उनका मूल नाम सैयद इब्राहिम था और वे दिल्ली के आसपास के रहने वाले थे। बच्चों, जो raskhan जी हैं, इनका जो जन्म है वो 1548 को माना तो जाता है, लेकिन कुछ लोगों का मतभेद ये रहा है कि कुछ लोग तो बताते हैं कि इनका जन्म 1553 में हुआ है और कुछ 1533 में भी बताते हैं। और जो raskhan जी हैं वो धर्म से मुस्लिम, लेकिन कृष्ण भक्त के कवियों में raskhan जी का स्थान सर्वश्रेष्ठ है। बहुत उच्च कोटि के कवि रहे हैं ये कृष्ण जी के भक्तों में। तो कृष्ण भक्ति ने उन्हें ऐसा मुग्ध कर दिया कि गोस्वामी विट्ठल दास विट्ठल नाथ से दीक्षा ली और ब्रजभूमि में जा बसे। जो विट-, गोस्वामी विट्ठल नाथ जी से दीक्षा ली से तात्पर्य है, उनसे उन्होंने विट्ठल नाथ जी को अपना गुरु बनाया और उनसे शिक्षा ली। सन 1628 के लगभग उनकी मृत्यु हो गई raskhan जी की। और इनका मूल नाम क्या था? सैयद इब्राहिम। आगे है सुजान, सुजान raskhan और प्रेम वाटिका उनकी उपलब्ध कृतियां हैं। raskhan रचनावली के नाम से उनकी रचनाओं का संग्रह मिलता है। जो raskhan जी हैं, इनके द्वारा रचित raskhan रचनावली के नाम से उनकी रचनाओं का संग्रह मिलता है। प्रमुख कृष्ण भक्त कवि raskhan की अनुरक्ति न केवल कृष्ण के प्रति प्रकट हुई है, बल्कि कृष्ण भूमि के प्रति भी उनका अनन्य अनुराग व्यक्त हुआ है। कृष्ण भूमि से तात्पर्य है जहाँ कृष्ण रहते थे, जहाँ कृष्ण ने अपनी बाल लीलाएं और प्रेम लीलाएं आदि की हैं, वह स्थान।
उनके काव्य में कृष्ण की रूप माधुरी, ब्रज महिमा, राधा कृष्ण की प्रेम लीलाओं का मनोहर वर्णन मिलता है। वे अपनी प्रेम की तन्मयता, भावविह्वलता और आसक्ति के उल्लास के लिए जितने प्रसिद्ध हैं, उतने ही अपनी भाषा की मार्मिकता, शब्द चयन तथा व्यंजक शैली के लिए। रसखान जी उनके यहाँ ब्रज भाषा का अत्यंत सरस और मनोरम प्रयोग मिलता है, जिसमें जरा भी शब्द आडंबर नहीं है। जो रसखान जी हैं, इनके द्वारा कुछ प्रमुख रचनाएँ जो लिखी गई हैं वो हैं सुजान रसखान, प्रेम वाटिका और क्या नाम है, प्रेम लीला और ब्रज महिमा का मनोहर वर्णन भी मिलता है इनकी जो रचनाएँ हैं उनमें। और जो इनकी भाषा शैली रही है, जैसे कि बताया गया है, ब्रज भाषा का अत्यंत सरस और मनोरम प्रयोग मिलता है इनके, इनकी रचनाओं में। तो बच्चों, अब जो आपका पाठ है रसखान जी द्वारा रचित सवैये, उसका इंट्रोडक्शन है। यहाँ संकलित पहले और दूसरे सवैये में कृष्ण और कृष्ण भूमि के प्रति कवि का अनन्य समर्पण भाव व्यक्त हुआ है। तीसरे छंद में कृष्ण के रूप सौंदर्य के प्रति गोपियों की उस मुग्धता का चित्रण है, जिसमें वे स्वयं कृष्ण का रूप धारण कर लेना चाहती हैं। चौथे छंद में कृष्ण की मुरली की धुन और उनकी मुस्कान के अचूक प्रभाव तथा गोपियों की विवशता का वर्णन मिलता है। तो बच्चों, ये था आपके सवैये का इंट्रोडक्शन। आशा करती हूँ आपको समझ में आया होगा। से जो अगली वीडियो है उसमें हम जो सवैये हैं उनकी व्याख्या करेंगे।